Aadhar card download करने के लिए आप किसी भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने गूगल क्रोम ओपन कर लिया। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे जो सर्च बार है, यहाँ पे आपको टाइप करना होगा my Aadhaar dot U I D A I dot gov dot in या माई आधार सर्च करेंगे तो यहाँ पे इसका लिंक आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो my Aadhaar dot U I D A I dot gov dot in, ये जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगी, वहाँ से भी आप डायरेक्टली जा सकते हो। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा सबसे पहले एंड आधार पोर्टल जो है इसके अंदर आप आ जाएंगे। अब यहाँ पे आप लॉगिन भी कर सकते हो यहाँ पे। तो लॉगिन किस तरीके से करना है वो सारी की सारी चीज़ हम लोग नहीं देखेंगे, डायरेक्टली किस तरीके से आधार download करना है वो देखेंगे। तो आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आना होगा एंड यहाँ पे आपको दिखाई देगा download आधार, इसके ऊपर आपका कर्सर लेके जाना है एंड यहाँ पे जो एरो दिखाई रहा है सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब आधार download करने का तीन तरीका है। पहला है थ्रू आधार नंबर, दूसरा है एनरोलमेंट आईडी नंबर, मतलब जब आप नया आधार क्रिएट करते हो आपका बच्चे का या इस तरीके का, तो उसके लिए जो एनरोलमेंट आईडी होती है उस एनरोलमेंट आईडी के ज़रिए आप कर सकते हो। एंड यहाँ पे है virtual ID number. Virtual ID number आपको Aadhar card के अंदर ही देखने को मिल जाती है, वो आपको एंटर करके भी आप जो है Aadhar card download कर सकते हो। तो सबसे पहले आधार नंबर के ज़रिए किस तरीके से करना है वो दिखा देते हैं, फिर जाके दूसरा तीसरा जो तरीका है वो दिखाएंगे। तो आधार नंबर के ज़रिए आधार download करने के लिए आपका मोबाइल लिंक होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपका मोबाइल के अंदर ओटीपी आती है। तो यहाँ पे आपका आधार नंबर आपको देना होगा। तो मैं यहाँ पे आधार नंबर दे दिया, इसको ब्लर करके रखा हूँ क्योंकि सिक्योरिटी के लिए मैं आधार, मेरा आधार नंबर आपको नहीं दिखाना चाहता हूँ। अब यहाँ पे कैप्चा देना होगा, यहाँ पे जो लिखा हुआ आ रहा है इसको आपको टाइप करना है। अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पे जो ये वाला बटन है इसके ऊपर क्लिक कीजिए तो ये रिलोड हो जाएगी। तो यहाँ पे जो है जैसे कि है I W C B O T, ये हम लोग दे दिया। अब यहाँ पे सेंड ओ टी पी, इसके ऊपर आपको प्रेस करना होगा। जब आप सेंड ओ टी पी प्रेस करेंगे तो ये आपका जो मोबाइल है वहाँ पे एक ओ टी पी आ जाएगी। जैसे कि मेरा जो कैप्चा है ये इनवैलिड दिखा रहा है तो मेरे को और एक बार देना होगा। जैसे कि कैप्चा दे रहा हूँ O M K C Y J, अब ये दे दिया। फिर सेंड ओ टी पी के ऊपर हम लोग क्लिक करते हैं and O T P send successful. अब आपका मोबाइल पे एक ओ टी पी आ जाएगी। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे हमारा ओ टी पी आ चुके हैं एंड ये जो ओ टी पी है, ये जो नंबर है आप दिख रहे हो यहाँ पे, वो नंबर आपको देना होगा। जैसे कि मेरा केस में यहाँ पे ओ टी पी है seven eight three six seven three, ये ओ टी पी है। एंड ये ओ टी पी देने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखिए आ, ये है वेरीफाई एंड download, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आधार ओपन करने की भी एक प्रोसेस है। तो यहाँ पे हम लोग डेस्कटॉप के अंदर सेलेक्ट यहाँ पे सेव कर लेते हैं। इसका नेम भी आप चेंज कर सकते हो, जैसे कि ये आधार है तो मेरा नेम अबू हसन वैद्य वैद्य ये दे दिया। फिर यहाँ पे सेव के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगी। अब इसका एक पासवर्ड का ज़रूरत है। पासवर्ड क्या है, यहाँ पे देखिए, combination of first four letter of your name, आपका जो नेम है, नाम है, उसका फर्स्ट फोर लेटर आपको देना होगा। एंड वहाँ पे अगर स्पेस है तो वो काउंटेबल नहीं है। एंड ध्यान रखने के बाद ये है कि उसके अंदर अगर डॉट है तो काउंटेबल है। कभी कभार क्या होता है लोगों को, और जैसे कि नेम है, जैसे कि मेरा नेम है आबू डॉट हसन, तो आबू एंड डॉट को पकड़ना होगा, लेकिन स्पेस आपको नहीं लेना है, ठीक है। फिर आपका जो बर्थ ईयर है वो आपको देना होगा। तो यहाँ पे हम लोग बैक आ जाते हैं एंड इसको ओपन कर लेते हैं। जब इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है। तो मेरा जो नेम है, जैसे कि आ, मेरा Aadhar card के अंदर जो नेम है वो मैं यहाँ पे दे रहा हूँ। एंड फास्ट जो चार कैरेक्टर है वो दे दिया एंड मेरा बर्थ ईयर दे दिया, जैसे कि nineteen ninety seven six five four जो भी है। फिर देने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट के ऊपर प्रेस करना होगा एंड यहाँ पे आपका Aadhar card ओपन हो जाएगी। जैसे कि देख सकते हो मेरा Aadhar card ओपन हो चुका है एंड ये फोटो है एंड ये क्यू आर कोड है, जैसे कि आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे जो आपको ये दिखाई रहा है ना, ये इसको टिक मार्क करवाने के लिए आपको अलग एप्लीकेशन ओपन करना पड़ेगा, जैसे कि एडोबी पीडीएफ रीडर, उसके अंदर ओपन करके एक डिजिटल सिग्नेचर करके चीज़ है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। वो आप लोगों को नहीं दिखा रहे हैं अभी, तो वो आप कर सकते हो उसके अंदर जाके। तो ये हमारा Aadhar card ओपन हो चुका है एंड इसको अब आप प्रिंट कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। अब ये तो गया Aadhar card, Aadhar card number के ज़रिए किस तरीके से डाउनलोड करना है। फिर आपको दूसरा तरीका भी दिखा देता है, जैसे कि यहाँ पे ये my Aadhaar dot U I D A I dot gov dot in, इसके अंदर ये वाला जो बटन है इसके ऊपर फिर से आपको प्रेस करना होगा एंड यहाँ पे आपको दिखाई देगा enrolment I D number. Enrolment I D number क्या होती है, जो आपका जब पहले बार किसी भी Aadhar card आप बनाते हो, नया क्रिएट करते हो, तो उस वहाँ पे एक 14 डिजिट का एनरोलमेंट नंबर होती है, वो नंबर यहाँ पे देना होगा। ई I D date आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, जिस डेट में उसके अंदर दिया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीनशॉट में, वो डेट आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा, एग्जैक्ट डेट। डेट सेलेक्ट करने के बाद E I D time, exact hour, minute and second उसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। एंड यहाँ पे एंटर कैप्चा, जो यहाँ पे आपको कैप्चा दिखाई देगा वो कैप्चा आपको प्रेस करना होगा। फिर सेंड ओटीपी आपको प्रेस करना होगा एंड जब आप सेंड ओटीपी के ऊपर प्रेस करेंगे तो जो मोबाइल नंबर से वो आधार आपने नया क्रिएट किया या उसका मॉडिफिकेशन किया, तो उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगी, जैसे कि आपको दिखाया पिछले बार आधार नंबर के ज़रिए। एंड वो सेम तरीके से डाउनलोड हो जाएगी, सेम तरीके से उसका पासवर्ड भी सेम होगा, वो आप कर सकते हो। एंड तीसरा यहाँ पे है वर्चुअल आईडी नंबर, जो आपका Aadhar card का वर्चुअल आईडी नंबर होती है, जैसे कि ये जो आधार है, इसका वर्चुअल आईडी नंबर आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देखिए ये है वी I D यानी कि वर्चुअल आईडी नंबर। ये पूरा की पूरा मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ सिक्योरिटी रीज़न से, इसको मैं ब्लर कर रहा हूँ। तो ये जो है आप इसके अंदर ये जो वी I D है, विजुअल आइडेंटिटी नंबर, आइडेंटिटी, वो वर्चुअल आईडी नंबर आपको यहाँ पे देना होगा। एंड सेम प्रोसेस है send OTP and same ही प्रोसेस है जिस तरीके से आधार नंबर के जरिए आप कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप बेसिकली Aadhar card को काफ़ी आसान तरीके से आप अपना पीसी या मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर सकते हो। मोबाइल के अंदर अलग प्रोसेस है, वो अलग वीडियो बनाएंगे।